कल देर शाम भाजपा कार्यालय में विधायक दल की बैठक होती है। विधायक दल की बैठक में विधायक जो है वो अपने नेता प्रतिपक्ष को लेकर शिकायत करते हैं। जो है नए बिहार BJP के जो अध्यक्ष बने हैं सम्राट चौधरी, उनको कंप्लेन करते हैं, शिकायत करते हैं कि देखिए भैया, विधानसभा का सत्र चल रहा है, सत्र हमेशा चलता है और हम लोग सवाल पूछने का प्रयास करते हैं, लेकिन नेता प्रतिपक्ष जो है वो ठीक नहीं है। वो हमेशा कहते हैं कि बीच में ही खड़े हो जाते हैं, टोकने लगते हैं, हमको सवाल पूछने का मौका ही नहीं मिलता है। और उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष जो है नेता प्रतिपक्ष की क्लास लगा देते हैं और उसके बाद विधायकों को कहते हैं कि आपको जो है वो नेता प्रतिपक्ष की बात को नहीं मानना है। और अब इस पूरे जिम्मेदारी के बाद अब विधानसभा के अंदर पूरा क्या वाक्या हुआ वो हम आपको सुनाएंगे, किस तरीके से विधायकों ने नेता प्रतिपक्ष की बीच सदन में फजीहत कर दी। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और कल देर शाम नेता विरोधी दल जो है उनकी क्लास लग गई। नेता विरोधी दल को भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने कह दिया कि आपको बॉयकॉट नहीं करना है, सदन के अंदर सवाल आपको पूछना है और आप विधायकों को सलाह नहीं देंगे, आप विधायकों को उनके अनुसार काम करने देंगे। विधायक दल की बैठक होती है, विधायक जो है वो कंप्लेन करते हैं, विधायक कहते हैं कि देखिए हमारी बात नहीं मानी जाती है, नेता प्रतिपक्ष जो है वो हमारी बात नहीं सुनते हैं। उसके बाद सम्राट चौधरी नेता प्रतिपक्ष से कहते हैं कि आप विधायकों को ऑर्डर नहीं देंगे, विधायक आपकी बात को नहीं मानेंगे। और उसके बाद सरकार को घेरना है, सवाल पूछना है और उसका परिणाम आज सदन में देखने को मिला जब विजय सिन्हा जो है खड़े होकर सवाल पूछते हैं, तब तमाम विधायक उनके बगल में खड़े होकर शोर शराबा करते हैं और विधानसभा के अध्यक्ष जो है वो बार-बार कहते हैं कि नेता विरोधी दल अपने विधायकों को कहिए कि बैठ जाएं, वो बैठ जाएंगे तभी आप सवाल पूछ पाएंगे। लेकिन विजय सिन्हा जो है वो अपने मन में अपने आप को कोस रहे थे और मन ही मन बोल रहे थे कि हम क्या बोले, हमारी बात नहीं सुनी जाएगी, जबकि प्रदेश अध्यक्ष ने पहले ही कह दिया है कि हमारी कोई बात नहीं मानी जाएगी। अब आपको सुनना है तो सुनिए, वरना आप भी कह दीजिए कि आपकी बात कोई नहीं सुनेगा। और विजय सिन्हा खड़े होकर अपनी बात को रख रहे थे और भाजपा के तमाम विधायक वहां खड़े होकर विजय सिन्हा का मजाक एक तरीके से उड़ा रहे थे। वो हो हल्ला कर रहे थे, वो सदन के अंदर चिल्ला रहे थे और विजय सिन्हा सरकार को घेरने का प्रयास कर रहे थे। और लेकिन इतना शोर शराबा हो रहा था कि विजय सिन्हा के सामने बैठे विधानसभा के अध्यक्ष तक उनकी बात नहीं जा रही थी। उनके द्वारा कही गई जो बातें हैं वो सदन के अध्यक्ष के कानों तक नहीं जा रही थी, क्योंकि बगल में शोर शराबा बहुत अधिक हो रहा था। भाजपा के तमाम विधायक खड़े होकर हल्ला कर रहे थे और नेता प्रतिपक्ष जो है वो मजबूर थे। नेता प्रतिपक्ष को बार-बार कहा जा रहा था कि अपने विधायकों को कहिए कि बेल से जाकर अपने सीट पर बैठ जाए। बार-बार प्रेम कुमार का नाम लिया जा रहा था, बार-बार ये कहा जा रहा था कि देखिए नेता विरोधी दल, कहिए अपने विधायकों को कि जो है अपने सीट पर बैठ जाए, उसके बाद आप सवाल पूछे। बार-बार ये कहा जा रहा था कि प्रेम कुमार जी आप अपने सीट पर बैठिए और फिर सवाल पूछिए। नेता विरोधी दल चुपचाप सब कुछ देख रहे थे, क्योंकि उनको पहले ही कह दिया गया है कि आपको जो है विधायकों को ऑर्डर नहीं देना है, विधायक जो कर रहे हैं करने दीजिए। और फिर नेता विरोधी दल ये सब कुछ देख रहे थे, अपना सवाल रख रहे थे, लेकिन सरकार तक ये सवाल पहुंच ही नहीं पा रही थी, क्योंकि खुद के विधायक सदन के अंदर हंगामा कर रहे थे, खुद के विधायक इतने जोरों से चिल्ला रहे थे कि जो अध्यक्ष हैं उनके तक ये जो सवाल पूछ रहे थे नेता विरोधी दल वो नहीं जा रहा था, तो फिर सरकार के लोग क्या जवाब देंगे। और उसके बाद फिर सदन को स्थगित कर दिया गया और अब फिर सदन चलेगा, फिर सदन के अंदर क्या होगा वो भी हम आपको बताएंगे। इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Janta Junction.